मेहनत वह सुनहरी चाबी है जो बंद भविष्य के दरवाजे भी खोल देती है। आप सभी बोलते हैं ना कि भैया मेरा मैथ बहुत कमजोर है, पढ़ने में दिल नहीं लगता है, इतना फॉर्म गिरता है, उसके बीच से सिलेक्शन कैसे लिया जाए। मैं बताता हूं, अगर आपके अंदर ये मेहनत करने का जज्बा अगर आपके अंदर है तो आप करोड़ों के भीड़ के अंदर से भी ना आप अपना सिलेक्शन ले सकते हैं। आप अपने आप को उतना टैलेंटेड, उतना पर्याप्त बना सकते हैं कि आपका एक सीट पर हक तो कंफर्म बन ही जाएगा, लेकिन आपके अंदर ये मेहनत होना चाहिए। लेकिन सभी को पता है मेहनत करने के लिए थोड़ा कष्ट करना पड़ता है और कष्ट करना कोई चाहता नहीं है, ठीक है। तो कहां से कुछ मिलेगा? तो अपने आप को ना मेहनत के लायक बनाइए अपने आप को, ताकि आने वाला जो भी मंजिल हो उसके दरवाजे फटाफट खुलता चले जाए आपके मेहनत की चाबी से। क्लास को स्टार्ट करूंगा इसी साथ और बोलूंगा चैनल के ऊपर जो भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को आप सभी दबा दीजिएगा ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन ना आप सभी को मिलता रहे। और क्लास अच्छा लगता है तो एक लाइक आप सभी जरूर करिएगा ताकि आप सभी को प्रॉपर वे में वीडियो मैं प्रोवाइड करा पाऊं। और किसी भी एग्जाम का जो मॉक टेस्ट है यानी स्पीड टेस्ट जो है वो आप हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद अपने फोन पर ही हर एक एग्जाम का मॉक टेस्ट दे सकते हैं, ताकि एग्जाम से पहले आप सभी जज कर पाओ कि आप स्कोर कर कितना पा रहे हैं, ठीक है। और आपको हर एक मॉक टेस्ट दोनों ही लैंग्वेज में मिल जाएगा, यानी हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में। और एक बात मैं बोल दूं, तीन सौ उनचास वाला पैकेज अगर वहां से बाई करते हैं तो एक साल तक के वैलिडिटी के साथ आपको आने वाले साल भर तक हर एक एग्जाम का मॉक टेस्ट दिया जाएगा, कम से कम हर एग्जाम का बीस से पच्चीस सेट। और आज कवर करने वाले हैं हम सभी उनतीस फरवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। आप सभी को पता है इस वर्ष फरवरी के महीने में उनतीस तारीख का डेट पड़ा है। क्यों? क्योंकि लीप ईयर। लीप ईयर कैसे पता करते हैं? तो जो वर्ष चार से कट जाए उसको क्या बोलते हैं? लीप ईयर बोलते हैं, सभी को पता होगा। तो देखते हैं आज का पहला करंट अफेयर हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और पहला प्रश्न है, उद्धव ठाकरे ने लातूर मेडिकल कॉलेज, आप सभी को पता है उद्धव ठाकरे महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने क्या किया है, लातूर मेडिकल कॉलेज का नाम ना किसके नाम पर रख दिया है, नाम को बदला, बदला गया है। तो मैं बता दूं विलास राव देशमुख के नाम पर रखा गया है। अब लातूर मेडिकल कॉलेज का नाम होगा Vilas Rao Deshmukh institutes of medical science, ठीक है। और आप सभी को पता होगा ये विलास राव देशमुख कौन है, तो महाराष्ट्र के पूर्व जो है ये मुख्यमंत्री रह चुके हैं कांग्रेस से। थोड़ा सा मैं आपको याद दिला दूं, अगर आप बॉलीवुड में फिल्म में थोड़ा सा भी इंटरेस्ट रखते हैं ना, तो जो फिल्म के आज के डेट में जो एक्टर हैं रितेश देशमुख, उन्हीं के ये फादर है आपके विलासराव देशमुख। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, अंबाला शहर का जो बस स्टैंड है उसका नाम बदलकर किस भारतीय राजनेता के नाम पर रखा गया है? और अंबाला शहर बस स्टैंड का नाम जो है वो option number C Sushma Swaraj ji के नाम पर रखा गया है, जिनका हाल फिलहाल में कुछ दिन पहले जो है वो निधन हो गया है। यह हमारे देश की जो है वो क्या रह चुकी है, तो आप सभी को पता है दिल्ली की सीएम भी रह चुकी थी ये, आप सभी को पता है ना। और तो आप सभी को यह भी पता होगा विदेश मंत्री रहते हुए इन्होंने बहुत अच्छे काम भी किए थे। अगला सवाल हमारे सामने है, किस राज्य की सरकार ने पुलिस अधिकारियों को सम्मानित करने के लिए सराहना और कमांड योजना शुरू की है? कौन से राज्य सरकार ने एक स्कीम चालू किया है ताकि वहां के पुलिस को सम्मानित किया जा सके, ऑनर किया जा सके, और किस स्कीम के तहत? तो एप्रिसिएट एंड कमेंट, और वो पुलिस है आपका पंजाब, ऑप्शन नंबर आपका डी। ठीक है, और पंजाब की अगर वहीं पर बात कर लिया जाए तो पंजाब के सीएम कौन है? श्री कैप्टन अमरिंदर सिंह। राज्यपाल कौन है? श्री वीपी सिंह बदनौरे। और कैपिटल तो वो है आपका चंडीगढ़। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस राज्य सरकार में नशीली दवाओं के खतरे से निपटने के लिए एक मोबाइल एप्लीकेशन जो है वो लॉन्च किया गया है? और ये मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है केरला के मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन के द्वारा। अब इसके अंडर क्या होगा, इस एप्लीकेशन के माध्यम से पुलिस पता लगा पाएगी कहां पर नशा बन, दवा बन रहे हैं, कौन नशा लिया है, सब कुछ जो है वो एप्लीकेशन के माध्यम से पता लगाया जा सकेगा। और उस एप्लीकेशन का नाम क्या है, तो वो है आपका ये योद्धाव यानी वैरियर। ठीक है, और केरला के सीएम कौन है? आपके पिनाराई विजयन। राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान। और कैपिटल क्या है, तो वो है आपका त्रिवेंद्रमपुरम। ठीक है ना। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस राज्य सरकार ने युवाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए दो नई युवा केंद्रित योजना की घोषणा की है? यानी युवाओं को सेल्फ डिपेंडेंट यानी युवाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए योजना शुरू करने वाला योजना शुरू करने वाला राज्य सरकार है आपका उत्तर प्रदेश। टोटल 100 करोड़ रुपए की खर्चे आएंगी दोनों योजना के तहत। इसके अंडर क्या होगा, वहां के युवाओं को अलग-अलग कार्य में जो है वो ट्रेनिंग दी जाएगी ताकि वो जो है वो आत्मनिर्भर, सेल्फ डिपेंडेंस हो पाए, ठीक है। और उत्तर प्रदेश के गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल। राज्यपाल, कैपिटल तो वो है आपका लखनऊ, और मुख्यमंत्री कौन है तो वो तो सभी को पता है, योगी आदित्यनाथ। अगला प्रश्न हमारे सामने है, जम्मू एंड कश्मीर का ग्लोबल इन्वेस्टर समिट 2020 का आयोजन जो है वो कहां पर किया गया है? और ये किया गया आपका ऑप्शन नंबर सी, जम्मू में। और जम्मू एंड कश्मीर के राज्यपाल कौन है? उपराज्यपाल याद रखिएगा गिरीश चंद्र मुर्मू। अगर वहीं पर बात करें लद्दाख का कौन है तो आप सभी बोलेंगे राधा कृष्णा माथुर, ठीक है ना। अगला प्रश्न हमारे सामने है, इसरो 2020 और 21 के दौरान 10 पृथ्वी इमेजिंग उपग्रह नंबर लॉन्च करेगा, ठीक है। और शायद मैंने कल के कमेंट से मैंने देखा था कि इसरो का हेडक्वार्टर मैंने शायद आपको कल न्यू दिल्ली बताया था, भूल से हो गया होगा। इसरो का हेडक्वार्टर वो कहां पर है आपका? तो वो है आपका बेंगलुरु में। और न्यू दिल्ली किसका है? तो वो भी आप सभी को पता है, डीआरडीओ का जो हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली है, लेकिन इसरो कहां पर है? ये है आपका बेंगलोर में, ठीक है ना। अगला प्रश्न हमारे सामने है, चाणक्य नीति versus on life and living नामक अनुवादित पुस्तक किसके द्वारा प्रकाशित की गई है? हालांकि ये किताब जो है ना संस्कृत में लिखा गया है, लेकिन इसका जो ट्रांसलेट है वो किया गया है किसके द्वारा? तो ये ट्रांसलेट किया गया है और लॉन्च किया गया है पेंगुइन पब्लिकेशन के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी। और इसको ट्रांसलेट किसने किया है? तो उनका नाम भी याद रखिएगा, ए एन डी हक्सर ने इस किताब को जो है वो ट्रांसलेट किया है, ठीक है ना। अगला प्रश्न हमारे सामने है, एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप किस शहर में आयोजित की जाएगी? और एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप जो है वो होने वाला है ऑप्शन नंबर आपका डी, नई दिल्ली में, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस शहर ने कृषि विकास के अंतर्राष्ट्रीय कोष की तिरालीसवीं गवर्निंग काउंसिल की बैठक आयोजित की है? Which city organized the 43rd Governing Council meeting of the International Fund for Agriculture and Development? और ये होस्ट किया है आपका रोम, ऑप्शन नंबर डी, यानी इटली का जो राजधानी है रोम, वहां पर ये जो है ये आयोजन किया जाएगा। और कैपिटल क्या है आपका इटली का, सभी को पता है रोम। मुद्रा, तो मुद्रा है वहां का यूरो, वहां पर करेंसी। और वहां के प्रधानमंत्री का नाम क्या है? तो ग्यूसेपे कोंटे जो है वो इटली के प्रधानमंत्री हैं। अगला प्रश्न हमारे सामने है, आरबीआई ने वित्त वर्ष को बदलने और इससे सरकार के साथ संरेखित करने का निर्णय लिया है। आरबीआई निम्नलिखित वित्त वर्ष में से किसका अनुसरण करता है? अभी आप सभी को पता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है उसके अनुसार फाइनेंशियल ईयर कौन सा है, तो जुलाई और जून का ऑप्शन नंबर आपका बी। लेकिन अब जो है नया फाइनेंशियल ईयर जो आरबीआई कर सकता है अपने लिए, वो कर सकता है आपका मार्च और अप्रैल में। जब ये कंफर्म हो जाएगा तो मैं दोबारा आपको इसके बारे में बताऊंगा, लेकिन आप जान लीजिएगा अभी जुलाई और जून का जो है वो financial year Reserve Bank of India follow करता है, लेकिन मार्च और अप्रैल जो है इसको बहुत जल्दी करने का निर्णय लिया जा सकता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, पुरुषों की श्रेणी में 77 सीनियर नेशनल स्क्वैश चैंपियनशिप का खिताब किसने जीता है? सतहत्तरवां senior national squash championship title in man category में किसने जीता है? तो उनका नाम है आपका ऑप्शन नंबर सी सौरभ घोषाल। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, भारत सरकार ने किस बैंक के साथ अटल भूजल योजना का समर्थन करने के लिए 450 मिलियन का समझौता किया है? और ये 450 मिलियन डॉलर का समझौता किया गया है आपका वर्ल्ड बैंक के द्वारा, यानी ऑप्शन नंबर बी। अब ये अटल भूजल योजना है क्या? यानी हर एक गांव में, हर एक पंचायत में जो पानी का स्तर साफ हो सके, पूरे ग्राउंड लेवल से काम हो सके पानी को लेकर। ठीक है, तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 29 फरवरी का। इसका पूरा PDF आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर हमारे टेलीग्राम पर शेयर कर दिया गया है, वहां से आप डायरेक्ट जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। और एक बात, पिछले छह महीने का करंट अफेयर का PDF इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, तो आप सभी डाउनलोड कर कर रिवीजन करना स्टार्ट करो, क्योंकि 19 के करंट अफेयर भी काफी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। सो मेरे जितने भी भाई बहन देख रहे हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा दोनों का ही ख्याल रखिएगा, ठीक है ना। चलिए।